एक बात कहूँ, इस संसार में कोई भी मनुष्य सर्वगुण संपन्न नहीं होता, इसलिए कुछ कमियों को नज़रअंदाज करके रिश्तों को निभाए रखिए। नमस्कार, आदाब एंड हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो मैं हूँ सोनल और you are welcome to my channel. मैं वीडियोस बनाती हूँ meditation, law of attraction, manifestation, प्यार मोहब्बत और बहुत सारी चीज़ों के बारे में, और मैं बनाती हूँ एवरी ट्यूसडे एंड सैटरडे को। सो, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है the difference between love and attraction. So let's start the video. Attraction और love में क्या फ़र्क है? कुछ फ़र्क है भी या नहीं? अरे फ़र्क है, बहुत ज़्यादा फ़र्क है। Attraction यानी कि आकर्षण। Attraction अगर ज़मीन है तो प्यार, love यानी कि आसमान है। Attraction एक ऐसी चीज़ है जिससे आप जब चाहो, जब भी चाहो, किसी से भी, कहीं भी, कई बारी हो सकता है। फिर चाहे वो किसी का खूबसूरत चेहरा हो या फिर फिज़िकल attraction. किसी से, किसी का खूबसूरत चेहरा देखा नहीं कि आप उससे बात करने लगे, बड़े फिदा हो गए आप उस पर, बड़े मर मिटे, आपका दिल आ गया उस पर, आपको लग रहा है प्यार है, बड़े मर मिटे आप उस पर, आप उससे बातें कर रहे हो, ढेर सारी बातें कर रहे हो, कई दिन कई रातें बातें किए जा रहे हो, किए जा रहे हो, किए जा रहे हो, प्यार का नाम देके आप उससे बस लगे पड़े हो, लगे पड़े हो, लगे पड़े हो। आपको ऐसा लगता है मेरी वाली में वो बात नहीं है जो इसमें, या फिर मेरे वाले में वो बात नहीं है जो इस लड़के में वो बात है। आप अपने प्यार को छोड़ के अपने attraction की तरफ इस तरह चले जाते हो कि आपको वो आदत बन जाती है, आपकी वो लत लग जाती है, और वो लत क्या होती है, धीरे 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 फेड हो जाती है, वो चाम ख़त्म हो जाता है, वो जो बात होती है वो बात ख़त्म हो जाती है, वो attraction की जगह डिस्ट्रैक्शन हो जाता है। आप कई लोगों लोगों से बात करो, लड़की जो है कई लड़कों से बात कर ले, लड़का जो है कई लड़कियों से बात कर ले, लेकिन वो बात तब तक अच्छी लगती है, आपको उससे बात करके तब तक अच्छा लगेगा जब तक आपका मन लग रहा है। जिस दिन आपका मन हटा या आपके जहन से वो बात हटी या फिर कोई दूसरा खूबसूरत चेहरा दिखा, आपका उसकी तरफ से attraction ख़त्म। ये प्यार नहीं है। अरे प्यार क्या है? प्यार तो एक ऐसी खूबसूरत चीज़ है। प्यार में भी फिजिकल attraction होता है, लेकिन प्योर सोल, प्योर कनेक्शन भी होता है उसमें। जब प्यार होता है तो उसकी खुशी मैटर करती है। आप एक दूसरे के सुख दुख के साथी होते हो, फ़र्क नहीं पड़ता आप उसके साथ हो या नहीं। सोल कनेक्शन मैच हो रहा है ना, सोल कनेक्शन मिल रहा है, उतना ही काफ़ी होता है। शरीर का मिलना ज़रूरी नहीं है प्यार में, सोल कनेक्शन ही काफ़ी है। राधे कृष्ण की जोड़ी को ही ले लो, उनका प्यार कितना अपरंपार था।
इस तरह से होता है प्यार। ज़रूरी नहीं है उसके साथ होना ही प्यार कहते हैं, उसका साथ होना ही प्यार है। अरे उसका ना होना भी प्यार है। अगर आप दूर से उसको देख रहे हो और आप उसको देख के बड़ा अच्छा फील कर रहे हो ना, उसी को प्यार बोलते हो। उसका दूर से मुस्कुराता हुआ चेहरा देखकर आप खुश हो जाते हो, वही प्यार है। ऐसे ही तो आप लव वाइब्रेशन भेज रहे हो, इसी को बोलते हैं लव वाइब्रेशन भेजना। सुख दुख के एक दूसरे के साथ ही होना, यूँ नहीं कि एकदम पागल हुए जा रहे हो एक दूसरे के पीछे, कहाँ है कहाँ है कहाँ है, बस बात करनी है, बस बात करनी है, एकदम बेचैन हो रहे हो, बेचैन हो रहे हो, तड़प हो रहे हो। वो प्यार नहीं, वो एडिक्शन है आपका, वो आपकी आदत है, वो आपकी लत है, वो आपका attraction है। क्योंकि प्यार में ये सब चीज़ें नहीं होती, प्यार में खुला छोड़ देते, खुला। क्योंकि जो आपसे प्यार करता है वो हमेशा आपके साथ, आपके पास रहेगा, आपका सुख दुख का साथी होगा। लेकिन attraction में वो आज इसके साथ है तो कल उसके साथ है, चाहे फिर वो लड़का हो या लड़की हो। प्यार में एक दूसरे के लिए वक्त होता है, attraction में भी वक्त होता है। Attraction में तो इनफैक्ट कुछ ज़्यादा ही वक्त होता है, क्योंकि एक एडिक्शन होता है ना कि बात करनी है, बात करनी है, बात करनी है, बात किए बिना रह नहीं जाते हो। प्यार में वो सब चीज़ें नहीं होती। प्यार अगर है तो बात कभी नहीं भी हो ना तो चलता है, या कुछ सेकंड्स के लिए ही बात हो ना तो ऐसा लगता है यार अपना पार्टनर ठीक है, इसकी दो बूंद आ, इस, इसकी आवाज़ ही सुन ली ना, बड़ा अच्छा लग रहा है। प्यार इसको बोलते हैं। एक एहसास है, एक खूबसूरत एहसास है प्यार। ज़रूरी नहीं है कि बदन मिलना ज़रूरी है, दो आत्माओं का मिलन ही प्यार होता है। अगर आप फिजिकल अट्रैक्ट हो रहे हो, ज़रूरी नहीं है कि प्यार हो रहा है तो भाई भाई ये सब होना चाहिए। दो सोल कनेक्शन मिल गए ना, उसी में प्यार होता है। प्यार की सीमा शादी तक जाती है, attraction की कोई सीमा नहीं होती। जो इंसान, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, वैसे तो ये लाइन लड़कों के लिए आती है, बट फिर भी एक बात बता रही हूँ मैं आपको, जो इंसान आपसे सच्चे दिल से प्यार करता है वो आपको आपके मम्मी पापा से मिलाएगा, आपके घर वालों से इंट्रोडक्शन कराएगा। लेकिन जो आपसे अट्रैक्ट है, खाली सिर्फ आपसे attraction है उसको, वो आपको होटल रूम में ले जाएगा, वो आपको बीच में सबके सामने नहीं मिलवाएगा। अरे प्यार तो वो है जो सबके सामने आपका हाथ पकड़े और बोले ये मेरी है, ये मेरा है, ये होता है प्यार। Attraction में 90% इंटीमेसी की ही बातें होती है। अट्रैक्ट, किसी से अट्रैक्ट होने के लिए ना कुछ पल ही काफ़ी है, कुछ सेकंड ही काफ़ी है, but it takes time to fall in love with someone. प्यार में बहुत मेहनत होती है। प्यार को साबित करने के लिए, उस रिश्ते को निभाने के लिए पूरी ज़िंदगी निकल जाती है। क्यों? क्योंकि प्यार के रिश्ते की डोर बड़ी नाजुक होती है। उस रिश्ते की डोर इतनी नाजुक होती है कि ज़रा सा भी धागा लूज़ हो गया या उसके जो मोती हम पिरोते हैं वो ज़रा सा भी एक टूट गया या गिर गया, तो उसे सींचना बड़ा मुश्किल होता है, बहुत कठिन होता है। लेकिन attraction में ये सब चीज़ें नहीं होती। नो मेहनत, आज इसके साथ तो कल उसके साथ, इसी को तो बोलते हैं लत, इसी को बोलते हैं आदत। प्यार करना जितना आसान है, I love you बोलना बहुत आसान है, I love you, लेकिन उसे निभाना उतना ही मुश्किल। जिसने इस रिश्ते को, इस खूबसूरत प्यार भरे रिश्ते को कमिटेड होके निभाना सीख लिया, वो प्यार को समझ गया। ऐसे होता है प्यार। Attraction जब चाहो कर लो यार, मन नहीं लग रहा है, कंटाल आ रहा है, बोरियत हो रही है, चलो बात कर ली किसी से, दो मिनट बात कर ली। वो कहते हैं ना attraction वो होती है, क्या बोलते हैं उसको, चले तो चाँद तक नहीं तो रात तक, पर प्यार ज़िंदगी तक चलती है वो गाड़ी, ज़िंदगी क्या बुढ़ापे तक चलती है, बुढ़ापा। ऐसे से प्यार करो जिसके साथ आपको बुढ़ापा काटना पड़े, मज़ा उसी में है। टाइम बीइंग के लिए किसी के साथ रहना को प्यार नहीं बोलते यार, क्या मतलब? आप इन्वेस्ट कर रहे हो उसमें, आज इतनी आप मेहनत कर रहे हो उसमें, कल आपको रिजल्ट ही नहीं मिल रहा है। इससे अच्छा किसी ऐसे इंसान पे इन्वेस्ट करो जिसके साथ आप अपना बुढ़ापा काटो, आप उसके साथ अपने सुख दुख के साथी हो। ऐसे होता है प्यार। Attraction में वो मज़ा नहीं जो मज़ा प्यार में है। मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्लीज़ अगर आप एक कोई रिश्ते में हो तो उस रिश्ते में कमिटेड रहो। कमिटेड रहना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए please take care of yourself. नमस्कार, love you.